Hi everyone, I am Mohammad Asif and I am your English trainer. So dear student, मुझे उम्मीद है आपको ये हमारा कोर्स बहुत पसंद आ रहा है और हमारी सारी वीडियोस को आप देख भी रहे हैं। ठीक है, तो डियर स्टूडेंट, आज का जो हमारा स्ट्रक्चर है वो बहुत ही शानदार स्ट्रक्चर होने वाला है। लेकिन हमारे स्ट्रक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिएगा हम लोग स्टार्ट करते हैं। जो आज का हमारा स्ट्रक्चर है वह है सब्जेक्ट is M R, और अगर पास्ट में है तो वॉज वर का यूज़ करेंगे। उसके बाद getting used to, then verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G and object आ जाएगा। तो ये है हमारा स्ट्रक्चर। अब इस स्ट्रक्चर का यूज़ कहाँ पर किया जाता है वो समझ लीजिएगा। When you are becoming habitual of doing something, जब आपको या किसी इंसान को या मुझे किसी भी काम को करने की आदत हो रही है, उस आदत को बताने के लिए हम इस स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं इस तरह से बोलूं कि तुम्हें झूठ बोलने की आदत हो रही है, अब रही है रही है यानी कि प्रेजेंट की बात है तो सीधी सी बात है, तो किस तरह से बोलूंगा, जैसे तुम्हें झूठ बोलने की आदत हो रही है, you are getting used to telling a lie. उसे नींद में बातें करने की आदत हो रही है, he is getting used to talking in sleep. जैसे अगर मैं ये बोलूं कि उन्हें पबजी खेलने की आदत हो रही है, they are getting used to playing P U B G. तो ये तो प्रेजेंट की बात है। अब इसी बात को हम पास्ट में भी तो बोलते हैं, जैसे उसे नींद में चलने की आदत हो रही थी, he was getting used to walking in the sleep. जैसे उसे आ, पूरी रात पढ़ने की आदत हो रही थी, he was getting used to studying whole the night. तो जब किसी इंसान को, मुझे, आपको कोई भी काम करने की आदत हो रही है या आदत हो रही थी, उसको बताने के लिए हम इस स्ट्रक्चर का यूज़ करते हैं। बहुत ही छोटा सा स्ट्रक्चर था लेकिन एडवांस स्ट्रक्चर था। आप इसका यूज़ कर सकते हैं डेली लाइफ में जब भी मौका आता है ये स्ट्रक्चर का यूज़ करने का। आप, मुझे उम्मीद है आपको ये स्ट्रक्चर समझ में आया होगा। फिर भी कोई भी डाउट है अगर आपका तो आप कॉमेंट सेक्शन में मालूम करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much everyone.